नहीं, माफी उफी मांगने की क्या क्या बात है। इतना जो है मैंने हम लोग अपमानित करते हैं, जलील करते हैं मैंने दलितों को, और इसके लिए उस माफ़ी मांगते हैं। Jitan ram manjhi जी ने कहा है उसको देखना चाहिए और उसको बहुत जो है गंभीरता के साथ और बहुत इसके साथ नहीं लेना चाहिए। जीतन बाबू को भी शब्दों पर नियंत्रण रखना चाहिए, यही हम कहना चाहेंगे।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। Jitan ram manjhi जो कि एनडीए अलायंस का हिस्सा हैं, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक्ष हैं, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, उन्होंने ब्राह्मण समाज को लेकर आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल कर दिया है। अब ऐसे में कितने हद तक ये सही है बात, क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर की बातें वो कह रहे थे कि उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था इसलिए वो हिंदुत्व के खिलाफ थे। इस वक्त शिवानंद तिवारी हमारे साथ हैं। ब्राह्मण समाज को लेकर की गई आपत्तिजनक टिप्पणी कितने हद तक आप मानते हैं कि इतने उम्रदराज नेता हैं, अनुभवी नेता हैं, उनसे सही है?
इसमें एक ही चीज़ सही है, उम्र दराज नेता हैं, बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, इसलिए थोड़ा शब्द जो है क्या हम इस्तेमाल कर रहे हैं इसका ध्यान रखना चाहिए। लेकिन हम एक बात कहना चाहेंगे, हम याद दिलाना चाहेंगे इसी माने मौके पर कि अंबेडकर साहब जो है बहुत कड़ुआ आलोचक थे महात्मा गांधी के, बहुत कटुआ आलोचक थे। लोगों ने उनको बताया कि भाई अंबेडकर साहब इस तरह से बहुत कटु आलोचना आपकी करते हैं। गांधी जी ने जवाब दिया था कि हम लोगों ने जिस तरह का व्यवहार उनके उनके लोगों के साथ किया है उसमें वो हमारा सर तोड़ के उन्हें देते हैं, यही कृपा करते हैं। तो मांझी जी जिस समाज से आते हैं उस समाज को माने में कितनी प्रताड़ना झेलनी पड़ती है, कितना भेदभाव झेलना पड़ता है, कितनी गाली सुननी पड़ती है, वो इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। आज के दिन भी ये हो रहा है। अभी हमको याद है कि उत्तर प्रदेश में एक दलित नौजवान ने मूंछ रख लिया, उसका मूंछ लोगों ने छिलवाया। याद होगा कि गुजरात में एक दलित लड़के ने का की तस्वीर छपी थी जिसमें घोड़ा पर बैठा हुआ है और मूंछ पर ताव दे रहा है, उसकी हत्या हो गई। आप याद कीजिए कि किस तरह से रोहित वेमुला जैसा माने प्रतिभाशाली नौजवान उसने आत्महत्या किया। आपको एम्स में एक आरक्षण के कोटे से गया हुआ एक नौजवान जो है उसने सुसाइड किया। इस पर कमी भारत सरकार ने कमीशन बनाया कि ऐसा क्यों हो रहा है। थोराट साहब की अध्यक्षता में जो यूजीसी के चेयरमैन हुआ करते थे उनकी अध्यक्षता में मैंने कमीशन बनाया और उसने कहा कि आरक्षण के कोटे से जो नौजवान आते हैं उनको लोग हिकारत की नज़र से देखते हैं, उनको अपमानित करते हैं, और चूंकि वो अंग्रेजी बहुत अच्छी नहीं बोल पाते हैं, इसका इस, इसके लिए दुगनी उनको पीड़ा झेलनी पड़ती है और अपमानित होना पड़ता है। इस पृष्ठभूमि में जो jitan ram manjhi जी ने कहा है उसको देखना चाहिए और उसको बहुत जो है गंभीरता के साथ और बहुत इसके साथ नहीं लेना चाहिए। जीतन बाबू को भी शब्दों पर नियंत्रण रखना चाहिए, यही हम कहना चाहेंगे।
अनुभवी नेता है, लेकिन हाँ ऐसे शब्दों का जब इस्तेमाल किया है तो माफ़ी मांगनी चाहिए।
नहीं, माफ़ी उफी मांगने की क्या क्या बात है। इतना जो है मैंने हम लोग अपमानित करते हैं, जलील करते हैं मैंने दलितों को, और इसके लिए उस माफ़ी मांगते हैं। दूसरे से आप माफ़ी माफ़ी की अपेक्षा क्यों करते हैं भाई? उन्होंने किया, इसको भूलिए, वो भी भूले, ये भी भूले। उन्होंने एक तो एक बार कह दिया कि राम जो है ऐतिहासिक पुरुष नहीं थे। अब इस पर लेके हो हल्ला मचा था। राम ऐतिहासिक पुरुष नहीं थे, इस कहने का अधिकार तो है ना भाई। कई लोगों ने कहा है कि राम ऐतिहासिक पुरुष नहीं थे, लेकिन राम का प्रभाव जो है किसी भी ऐतिहासिक पुरुष से ज़्यादा था। अब जो है ऐतिहासिक पुरुष बुद्ध हैं, भगवान बुद्ध हैं। और भगवान बुद्ध के बारे में आप आम आदमी से पूछिएगा तो सौ में लोगों से पूछिएगा तो शायद दो चार लोग उनके बारे में बता देंगे, लेकिन राम के बारे में आप पूछिएगा तो निपड़ से निपड़ आदमी भी राम को लेकर कोई ना कोई कथा आपको सुना देगा। तो राम जो है बसे हुए हैं, यहाँ के मानस में बसे हुए हैं। इसलिए जीतन बाबू का ये कहना कि ऐतिहासिक पुरुष नहीं थे वो एक अलग बात है, लेकिन किसी भी ऐतिहासिक पुरुष से ज़्यादा प्रभाव जो है हम लोगों के भारतीय समाज में राम का है। और राम का किस लिए प्रभाव है? गांधी राम कहते हुए मरे, उनको जब गोली मारी गई और ए, क्या नाम है नाथूराम गोडसे ने उनको मारा, तो माने राम कहते हुए मरे क्यों? इसलिए बाकी जो देवता थे राम, कृष्ण, शिव, राम को ही क्यों चुना गांधी जी ने? इसलिए कि राम का व्यक्तित्व जो है मर्यादित था और भारत को एक मर्यादित समाज, मर्यादित देश बनाना चाहते, इसलिए उन्होंने चुना। तो इसलिए कोई कहता है कि नहीं साहब राम जो है ऐतिहासिक पुरुष नहीं है, इसको बेमतलब तिल का ताड़ बनाया जा रहा है। और राम तो मर्यादित पुरुष है। आजकल तो हम लोग देख रहे हैं कि जय श्री राम के नारे के साथ जो अब अमर्यादा का पर माने प्रदर्शन किया जा रहा है, अगर राम होंगे तो शर्मा रहे होंगे कि हमारे नाम पर इस तरह से लोग जो है माने दुरुपयोग कर रहे हैं और इस तरह से माने हमारा, हम तो गरीबों के संबल हैं, लोग नाम लेके हमारा माने अपने परिस्थितियों से मुकाबला करते हैं और वही हमारा नाम लेकर के लोगों को डराया जा रहा है। ये हालत है। इसलिए जीतन बाबू के बात को बहुत हम अदरवाइज नहीं लेते हैं।
शिवानंद तिवारी की ये उदारता है कि वो jitan ram manjhi के बयान को अदरवाइज नहीं ले रहे हैं, उस पर कुछ आपत्ति नहीं जता रहे हैं, लेकिन हाँ उन्होंने कहा है कि जीतन बाबू को भी ख्याल करना चाहिए। jitan ram manjhi अपने बयानों को लेकर काफ़ी सुर्खियां बटोर रहे हैं और उन्होंने जो कहा है कहीं ना कहीं एक जाति विशेष समूह को काफ़ी ठेस लगी है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।